नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम News Room. आपके साथ मैं हूं अर्शिता। आइए रुक करते हैं मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। तारीख 10 जून दिन शनिवार प्रदेश की उन महिलाओं के लिए खास होने वाला है जब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एक क्लिक से प्रदेश की एक करोड़ पच्चीस लाख महिलाओं के खाते में लाडली बहना योजना के तहत एक हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए देंगे। जबलपुर में राज्य स्तरीय कार्यक्रम की तैयारी जिला प्रशासन ने पूरी कर ली है। आज शाम मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान गैरिसन मैदान में लाडली बहना योजना कार्यक्रम में शामिल होंगे। सीएम यहां शाम साढ़े पांच बजे पहुंचेंगे और रात साढ़े आठ बजे जबलपुर से भोपाल के लिए रवाना होंगे। कार्यक्रम में शिवराज सिंह चौहान के साथ प्रभारी मंत्री गोपाल भार्गव, राज्यसभा सांसद सुमित्रा वाल्मीकि, सांसद राकेश सिंह सहित विधायक भी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, शनिवार शाम जबलपुर से बहनों के खातों में एक हजार रुपए डालूंगा। लाडली बहना योजना में एक करोड़ पच्चीस लाख बहनों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। भोपाल के स्मार्ट सिटी पार्क में पौधारोपण करने के बाद सीएम ने कहा, आज का दिन मेरे लिए सुखद और महत्वपूर्ण दिन है। बेटी पैदा हो तो लखपति हो जाए, बोझ ना लगे, इसीलिए हमने लाडली लक्ष्मी योजना बनाई। इस योजना के प्रति महिलाओं में जबरदस्त उत्साह देखा गया। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां राजधानी में पहली बार कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा की शिव महापुराण कथा होने जा रही है। कथा 14 जून तक प्रतिदिन दोपहर 2 से शाम 5 बजे तक चलेगी। इसमें प्रतिदिन 5 लाख श्रद्धालुओं के आने का अनुमान है, इसीलिए 55 एकड़ में पांडाल की व्यवस्था की गई है। 3 बड़े वाटर प्रूफ डोम बनाए गए हैं। कथा में शामिल होने के लिए रूटवार प्लान भी की, तैयार किया गया है, ताकि श्रद्धालु किस तरह से गेट में पंडाल में पहुंचेंगे और कहां गाड़ी पार्क करेंगे। पहले दिन कथा सुनने के लिए सुबह 11 बजे से ही श्रद्धालु पहुंचने लगे। कथा के लिए करोंद में पीपल्स मॉल के पीछे बड़े एरिया में 5 से 6 टेंट की व्यवस्था की गई है। 6 मुख्य समेत 10 गेट हैं। वहीं 200 एकड़ में 13 पार्किंग बनाई गई है। पंडित मिश्रा की व्यासपीठ के लिए भी अलग से व्यवस्था की गई है। करीब 72 वर्ग फीट लंबा मंच बना है। इसकी ऊंचाई भी करीब 10 फीट है। कथा से पहले शुक्रवार को शहर में शोभा यात्रा भी निकाली गई। इसमें पंडित प्रदीप मिश्रा भी शामिल हुए। शोभा यात्रा घंटों तक शहर में घूमती रही। श्रद्धालुओं ने पंडित प्रदीप मिश्रा का पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां फूटी कोठी चौराहे पर बन रहे ओवरब्रिज के मद्देनजर सर्विस रोड पर लगने वाली अस्थायी सब्जी मंडी को शिफ्ट करने की तैयारी नगर निगम ने की, लेकिन इसका विरोध भी होने लगा। नगर निगम की टीम ने सर्विस रोड से फल सब्जी के ठेले वालों को हटाने के लिए अनाउंसमेंट किया तो सभी सड़क पर उतर गए और हंगामा करने लगे। बाद में क्षेत्रीय पार्षद और अधिकारियों के हस्तक्षेप के बाद भी माने।
अब वैकल्पिक जगह की तलाश ठेले वालों के लिए की जा रही है। प्रस्तावित एम आर छह रोड पर आईडीए की खाली जगह पर इन्हें शिफ्ट करने की बात चल रही है। फूटी कोठी चौराहे पर सब्जी और फल विक्रेता लंबे समय से अपना ठेला लगाते आ रहे हैं। शनिवार सुबह नगर निगम की रिमूवल टीम ने अनाउंसमेंट कर सभी को सूचित किया कि वे अपने ठेले सर्विस रोड से हटा लें। चौराहे पर ओवरब्रिज निर्माण के कारण ट्रैफिक को अब सर्विस रोड पर डाइवर्ट किया जाएगा। यातायात व्यवस्था सुचारू चलती रहे, इसीलिए स्वेच्छा से सभी विक्रेता अपने ठेले यहां से हटा लें, वरना नगम, नगर निगम द्वारा उनके ठेले हटाए जाएंगे। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां हिंदू छात्राओं को हिजाब पहनाने और धर्मांतरण समेत कई गंभीर आरोप झेल रहे दमोह के गंगा जमुना स्कूल के संचालक इंद्रीश खान पर प्रशासन ने अब शिकंजा कसा है। शुक्रवार को पांच अलग-अलग विभागों ने इंद्रीश खान के अलग-अलग ठिकानों पर दबिश दी। वहीं मामले में दमोह जिला शिक्षा अधिकारी एस के मिश्रा को भी इस पद से हटाकर डाइट प्राचार्य बना दिया गया है। उनकी जगह हटा के डाइट प्राचार्य एस के नैमा को जिला शिक्षा अधिकारी का प्रभार दिया गया है। कार्रवाई दमोह पटवारी शिव शंकर पटेल ने राजस्व टीम के साथ की। ऐसी चर्चा है कि जिला प्रशासन अवैध कब्जे मिलने पर यहां बुलडोजर भी चला सकता है। मिश्रा पर गंगा जमुना स्कूल के संचालकों को बचाने का आरोप लगाते हुए भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्याही फेंक दी थी। इन कार्यकर्ताओं पर एफआईआर भी दर्ज कर ली गई है। बात करेंगे मध्य प्रदेश के मौसम की, जहां मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव का दौर जारी है। मानसून की एंट्री से पहले मध्य प्रदेश में फिर से दो सिस्टम एक्टिव हो गए हैं, जिससे प्रदेश के कई हिस्सों में तेज हवा के साथ हल्की बारिश हो रही है। एमपी मौसम विभाग की माने तो आज इन दोनों वेदर सिस्टमों के कारण शनिवार को मुरैना, भिंड, gwalior, छिंदवाड़ा, मंडला, balaghat और सिवनी में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं सीहोर, बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, धार, देवास में भी मौसम बदलेगा। शनिवार को gwalior सहित चंबल संभाग के अन्य जिलों में आंधी और वर्षा होने की संभावना है। भोपाल में भी आज हल्की बारिश हो सकती है। वहीं दिन का तापमान 40 से इकतालीस डिग्री और रात का तापमान 26-27 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच सकता है। वहीं आने वाले दिनों में हवा की रफ्तार 50 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही ताजा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए MP News TV.
MP की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।